मैं डाक्टर आर्पी सिंग होमेपथी चुके सक आपको आपने यूट्यूब चैनल पर सखर करता हूँ यदि आपको किसी भी रोग से सम्मदित कोश्मस्या हो तो मेरा वीडियो देखें मैंने अब तक लगभग सबी रोगों के लक्षान अन्रूप अफचार वाली वीडियो बना रखी है यदि आपको प्राम मर्स लेना हो तो मेरे क्लिनिक पर आए मैं आपको होमेपथी की दवा मेंथाल के सिंटम्स और यूजिज बताने जा रहा हूँ यह औस दि मेंथाल की मूल तेल से बना हुआ एक चर्वीला पदार्थ है नासा गलकोस और मेरू डंड के अशनायू गुच्च की स्लैस्मिक जिल्ली को प्रभावित करता है उनमें अशनायू रोग और समवेदन भ्रंस उत्पन्न होता है हो मेंथाल तिब्र जुखाम, तिब्र गलकन, नलिका जुखाम, गलकोस प्रदा, श्वर यंत्र प्रदा, अशनायू शूल, इत्यादी में लाबकारी है उस्दी खुजली खास कर योनी गुंडी में हो, सिर में दर्द, अगले खोकले भाग के उपर आखों के ढेले में उत्रे मानसिक गरबडी, बाई आख के घेरे के उपर दर्द, चेहरे में जबडे के उपर दर्द, सुनपन के साथ आखों के ढेलों में दर्द, जुखाम, नाख के पिछले भाग से स्राव, नाक ठंडी, कंट नली, कंट कंडी नली, बंद मालुम हो और कुछ बहरापन हो मुह के गढ़े में गुदगुदी, हिरदय छेतर में चुभन, दर्द सारे सीने में फैले बार बार सूखी खासी धुम्रपान से बढ़े, दम्मा की तरह सास लेना, साथ में रख्ता धिक के जनित सिरदर्द हो, गर्दन छेतरी पेशियों में दर्द, कटी पेशियों में दर्द, तो इस दवा का प्रयोग करें इस दवा की तुलना या संबंद कैली ब्राइको और इसपाई जेलिया से की जाती है, इस दवा की मात्रा छे सकती प्रयोग में लाई जाती है, खाज के लिए बाहरी प्रयोग इसके मूल अर्ग से की जाती है, धन्यवाद